যাইতে গেলাম কাকা দেখো এই দেখো আমার বগির দেখো কি অবস্থা দেখো। আমার বগি এটা ছিল।
बीकानेर गुवाहाटी एक्सप्रेस बंगाल के उत्तरी भाग में मैनागुड़ी के पास डोमाहानी के पास पटरी से उतर गई है। ट्रेन पटना से गुवाहाटी जा रही थी। हादसे में फिलहाल तीन लोगों की मौत और तेरह लोगों के घायल होने की खबर है और बचाव और राहत कार्य जारी है। यह हादसा मैनागुड़ी के पास शाम पाँच बजकर पाँच बजे हुआ था। हादसे के कारणों का अभी पता नहीं चल सकता है। स्थानीय प्रशासन और स्थानीय लोगों की मदद से बचाव और राहत कार्य पहुंचाया जा रहा है। हादसे को लेकर रेलवे ने हेल्पलाइन नंबर जारी किया है, जो इक्यासी चौंतीस जीरो पाँच उनचास निन्यानवे है। लोग इस नंबर पर कॉल कर अपने परिजनों के बारे में पता कर सकते हैं। हादसे में ट्रेन संख्या नंबर पंद्रह छः तैंतीस बीकानेर न्यू जलपाईगुड़ी एक्सप्रेस की बारह बोगियां क्षतिग्रस्त हुई हैं। आसपास के अस्पतालों में व्यवस्था की जा रही है। स्थानीय लोग घायलों को ट्रेन की बोगियों से बाहर निकाल रहे हैं। भारतीय रेलवे ने बयान जारी करते हुए कहा है कि गुवाहाटी बीकानेर एक्सप्रेस आज शाम करीब पाँच बजे पटरी से उतर गई है। बारह कोच प्रभावित हुए हैं। डीआरएम और एडीआरएम दुर्घटना राहत ट्रेन और मेडिकल वैन के साथ घटना स्थल पर पहुंच गए हैं। अंधेरा होने की वजह से यहां जनरेटर भी मंगवाए गए हैं। चार कोच पटरी से उतर गई हैं। आसपास के इलाके में रेस्क्यू ट्रेन को भी भेजा गया है, जो लोगों को उधर से रेस्क्यू करेगी। इसके अलावा कटिहार से भी एक ट्रेन को भेजा गया है, जहां से करीब चार घंटे यहां पहुंचने में लगते हैं। इस बीच पीएम मोदी ने हादसे को लेकर पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री से बात की है। बचाव और राहत कार्य इसलिए भी चुनौतीपूर्ण है क्योंकि बोगियों की खिड़कियों से बाहर निकलने में दिक्कत हो रही है। जलपाईगुड़ी के एमपी से टाइम्स now को बताया है कि पंद्रह घायलों को अस्पताल भेजा गया है। अंधेरा होने की वजह से रेस्क्यू ऑपरेशन में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। हालांकि यहां पर रोशनी के हर संभव इंतजाम किए गए हैं। इस घटना के बारे में आपकी क्या राय, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक DTV news चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। भरोसेमंद मलखान दवाखाना, हर बीमारी के इलाज के लिए संपर्क करें मलखान दवाखाना हकीम अनीस, जैसे कैंसर, एड्स, शुगर, नामर्दी, लाल पानी, सफ़ेद पानी, धात, दमा, पथरी, एलर्जी, जोड़ों का दर्द, गठिया बाएं सेहत बनाने के लिए दांत, गैस, तेजाब, औलाद का न होना भी इलाज किया जाता।